अब यहां पे एक question देखते हैं, 38469 को जब किसी संख्या से भाग दिया जाएं, तो 8969 लगातार शेश्वल आते हैं, तो भाजक क्या है? है ना, देखो, एक number है, जो है 38469, है ना, आप इसमें पता नहीं किस number से भाग देते हो, तो देखो क्या-क्या हुआ होगा, पहले भाग गया होगा, तो आपके पास सबसे पहले क्या बचा होगा? 8, ठीक है? यहां पर क्या बचा होगा? 8 बचा होगा, इसके बाद फिर आपन होगा, 6, फिर आपने भाग दिया होगा, तो आपके पास क्या बचा होगा? 9, यह आपको बात समझ में आई, पहले 8 बचा, फिर 9 बचा, फिर 6 बचा, फिर वापस से 9 बचा, यही आपके रिमेंडर्स होगे क्या? ठीक है? ओके है, डन है? चालो, अब आगे मेरी बात स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है? चालो, अब यहाँ पर जैसे हम सबसे पहले सोचेंगे, है ना, यहाँ पर जैसे हमने सोचा, कि यहाँ पर कितना आया है, यहाँ पर 30 आया, यहाँ पर 8 रिमेंडर्स आया है, 8 रिमेंडर्स आने का मतलब है, कि यहाँ पर 30 आया होगा, यहाँ पास 8 बच गया होगा, ठीक है, फिर आपने क्या करा होगा, next time आपने यहाँ पर 4 केरी करा होगा, है ना, यहाँ पर आपने क्या करा होगा, 4 केरी करा होगा, अब यहाँ पर 84 है, लेकिन यहाँ पर 9 रिमेंड नहीं आ रहा है, इसका मतलब यहाँ पर 75 आया होगा, ठीक है, फिर इसके बाद next क्या carry हो जाएगा 96, तो 6 कब बचेगा जब यहां पे 90 आया होगा, पिर यहां 6 है और इसके बाद यहां पे 9 है, और यहां 9 कब बचेगा जब last में 6 आया होगा, तबी तो overall last में कितना आ जाएगा, आपका 9 आजाएगा, तो आपको इससे फर्क नहीं पड़ 95, 90 and 60, इन सब का अगर मैं HCF लूँगा, which is 15, 15 वो नंबर है जिसका बाग सब में चला जाएगा, यानि आप किस नंबर से डिवाइड कर रहे थे, आप 15 से डिवाइड कर रहे थे, this is your answer. झाल